स्कंद हो गया, ठीक है।
हाँ जी हाँ जी।
अब ऐसे इसके बाद आगे आ जाता है, दूसरा स्कंद भी आ जाता है, मतलब ऐसे स्कंद चलते जाएंगे। जैसे ही अभी आ गया ये मतलब तृतीय स्कंद रूपाय विश्वोत्पत्ति आदि हेतवी तापत्र विनाशाय श्री कृष्णाय वयम नमः, यानी भागवत की शुरुआत यहाँ से होती है। फिर
नमस्कार, मेरा नाम है विश्व शर्मा और आप देख रहे हैं अभी अभी ब्रेकिंग। इस समय हम आपके साथ जुड़े हैं क्योंकि आप सभी को पता है हमारा सनातन धर्म जो है काफ़ी पुराना धर्म है और काफ़ी महान भी माना जाता है। वही जो हमारी पुरानी धरोहर है, जो हमारी पुरानी संस्कृति है, वो आज के टाइम में जो है कहीं ना कहीं लुप्त होती हुई जरूर नजर आ रही है। वही आज हम पंडित जी के पास पहुंचे हैं जिनके पास 70 से 80 साल पुरानी, जी हाँ 70 से 80 साल पुरानी श्रीमद् भागवत रखी हुई है। आपने भी भागवत पढ़ी होगी, लेकिन उस भागवत में और इस भागवत में काफी कुछ अंतर जरूर देखने को मिलता है, क्योंकि आजकल की भागवत में जो आपको सिर्फ और सिर्फ महाभारत काल का ही दृश्य जो है दिखाया गया है, लेकिन जो ये भागवत हम आपको आज दिखाने जा रहे हैं ये संपूर्ण सागर है, सुख सागर है। जी हाँ, क्योंकि हमारा सनातन धर्म जो है काफी पुराना है, काफी सदियों से चलता आ रहा है और माना जाता है कि जब इस सृष्टि की रचना हुई थी तब से जो है सनातन धर्म चलता आ रहा है। तो आइए हम आपको जो है उस भागवत के दर्शन भी कराते हैं, पंडित जी से मिल मिलवाते हैं, जानेंगे पूरी। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है एक कपड़े में लपेट के जो है भागवत को रखा हुआ है और अब आप देख सकते हैं ये भागवत है, सुख सागर है। हालांकि हम आपको बताना चाहेंगे कि इसके जो कुछ स्टार्टिंग के पेज है जो खंडित हो चुके हैं, क्योंकि सत्तर अस्सी साल से सत्तर अस्सी साल से ये धरोहर पंडित जी ने अपने पास रखी हुई है। पूर्वजों के द्वारा जो है ये धरोहर आगे अपनी पीढ़ी को दी गई थी, तब से जो है पीढ़ी दर पीढ़ी ये धरोहर पंडित जी के पास चलती आ रही है। पंडित जी सबसे पहले तो हरे कृष्णा, जय श्री राम। और पंडित जी ये भागवत हम देख रहे हैं सुख सागर आपके पास है, कितनी पुरानी है, कितनी पीढ़ियों से चलती आ रही है?
ऐसे है, देखो हमारे पास हमारे बुजुर्गों का जो है ना, हम सत्तर अस्सी साल पुराने कहते हैं अभी हैं, पचास साठ एक साल तो मेरे को भी हो गए देखते हुए इसको, इतना हमारे पास शुरू से आज तक।
हाँ जी, हाँ जी,
और इसके अंदर ये मतलब अलग अलौकिक फोटो है, इसके अंदर तेरह सौ पचास पेज है।
तेरह सौ पचास पेज,
हाँ, मतलब लगभग इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं जो फट गए हैं। और अठारह हजार श्लोक हैं, हाँ, तीन सौ पैंतीस अध्याय हैं और बारह स्कंद हैं।
अठारह हजार, बारह सौ।
ये देखो ये प्रथम स्कंद हो गया, ठीक है।
हाँ जी हाँ जी।
अब ऐसे ही इसके बाद आगे आ जाता है, दूसरा स्कंद भी आ जाता है, मतलब ऐसे स्कंद चलते जाएंगे। जैसे ही अभी आ गया ये मतलब तृतीय स्कंद आ गया, ये द्वितीय आ गया, ऐसे फोटो आती जाएंगे साथ साथ। ये तृतीय स्कंद आ गया, यानी जैसे ये हमारी फट गई है, हमें खंडित हो गई है।
जी जी जी। तो बिल्कुल आप देख सकते हैं किस तरीके से जो है स्कंद आप इसमें देख सकते हैं और 70 से 80 साल पुरानी ये भागवत है।
ये है।
आप इनमें फोटो चित्र देखेंगे, यदि आप चित्र देखेंगे तो ये पुराने ही चित्र आपको इसमें दिखेंगे, क्योंकि जो आज की भागवत आप देखते हैं उसमें और जो ये चित्र आप देख रहे हैं पुरानी भागवत में, उसमें काफी अंतर, जी हाँ आपको काफी अंतर देखने को मिलेगा, क्योंकि ये चित्र वही चित्र है जब हमारे भगवान धरती पे आया करते थे और अपने भक्तों से मिला करते थे, उन्हें वरदान दिया करते थे, वैसे ही चित्र हूबहू इसमें आपको देखने को मिलेंगे। तो पंडित जी हम आपसे एक चीज जानना चाहेंगे, जो आज भागवत हम पढ़ते हैं और जो ये भागवत है, अंतर क्या है दोनों में?
अंतर यह है ना कि आज की भागवत में ना घट मतलब यह है कि पेज घटाने लग गए हैं। अब जैसे हमारे में मैं दिखा देता हूँ, दूसरी पड़ी है, उसके अंदर मतलब 800-900 पेज हैं। अब इसके अंदर 1350 हैं और ये पूरी मतलब पाकिस्तान के हिसाब से है। और इसके आज वाली में फ़ोटो नहीं होगी, मतलब कम होगी।
हाँ जी।
इसमें जैसे अलग अलग हैं, हर एक स्कंद है मतलब दिया हुआ है,
तो बिल्कुल देख सकते हैं संपूर्ण भागवत है, स्कंद दे रखे हैं। कितने स्कंद है पंडित जी इसमें?
बारह स्कंद।
12 स्कंद है। आप देख सकते हैं ये राम दरबार की फोटो आप देख सकते हैं, क्योंकि 70-80 साल से धरोहर जो है पंडित जी अपने पास रखी हुई है।
क्योंकि देखो ये खंडित हो चुकी है, जैसे ये पेज, अब ये भी फोटो है, ये खंडित है, बहुत पुरानी हो चुकी है ना, तो इसलिए फिर देखो इसको तो रखेंगे एक साइड पे।
ख... हाँ जी हाँ जी, ये खंडित है। जी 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 जी।
और अब जैसे ये है, ये ये वाला पूजा है, ये वाला आ गया, ठीक है।
ये श्री कृष्ण के जीवन को दर्शा रहे हैं।
हाँ मतलब ये पैदा हुए थे जब कृष्ण।
हाँ जी हाँ जी। तो बिल्कुल आप देख सकते हैं।
ये देखो ये ग्वाल वालों के साथ भगवान जा रहा है। भगवान के जो मैं कर रहे हैं ना बच्चों के साथ वहाँ गाय चराने जाते थे।
हाँ जी हाँ जी। जी जी जी।
ये रासलीला का है, रास पंचाध्याय का।
ये रासलीला है, रासलीला।
फिर इसके बाद आएगा काली नाग का, काली देह का। ये शेष भगवान विष्णु जो शेष से यहाँ पे सोए पड़े हैं।
तो बिल्कुल तस्वीरों में आप देख सकते हैं कृष्ण जी की जीवन से जीवन से जुड़ी हर एक लीला का इसमें जो है वर्णन किया गया है।
ये सुदामा और भगवान कृष्ण का।
उनके जन्म से लेके उन्होंने अपने बाल्यपन में जो लीलाएँ करी थी, और जब कालिया नाग का उन्होंने वध किया था, गोपियों के साथ जो है रास रचाते थे, गाय चराने जाते थे, सारी लीलाओं का इसमें आपको वर्णन देखने को मिलेगा। और कहीं ना कहीं ये वीडियो आप ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि काफ़ी महत्वपूर्ण ये वीडियो है। क्योंकि, अ, महत्वपूर्ण हम इसलिए कहेंगे क्योंकि जो ये आप भागवत देख रहे हैं ये 70 से 80 साल पुरानी, जी हाँ 70 से 80 साल पुरानी ये भागवत है। 1300 कुछ इसमें आपको पेज मिल जाएंगे। हालांकि काफ़ी पुरानी है, खंडित हो चुकी है, लेकिन किस तरीके से जो है अपने बुजुर्गों की धरोहर पंडित जी ने यहाँ पे संभाल के रखी हुई है।
जी, तो पंडित जी एक सवाल रहेगा, हम आजकल के बच्चों को देखते हैं अपनी संस्कृति भूलते जा रहे हैं कहीं ना कहीं, और वही हम देखते हैं कि कई लोग हैं जो अपनी पुरानी धरोहर को इस तरीके से संभाल के रखते हैं। क्या कुछ कहना चाहेंगे, क्योंकि आजकल जो है वेस्टर्न कल्चर को ज़्यादा अपना रहे हैं आजकल के बच्चे।
देखो ऐसे है ना, पता है क्या है, इसको ज़्यादा करना चाहिए। बुजुर्गों को ये चाहिए कि अपने बच्चों को अपनी संस्कृति पढ़ाए, जितनी अपनी संस्कृति के बारे में ज्ञान होगा। अब इसके अंदर संपूर्ण ज्ञान है। चौबीस अवतार की कथा है भगवान की, विष्णु भगवान की। ये वेद व्यास ने इसकी रचना करी है और सुखदेव जी ने इसको मतलब किया है शुरुआत इसकी। सर्वप्रथम भगवान विष्णु ने ब्रह्मा जी को सुनाई थी, ब्रह्मा जी ने अपने बच्चों को सुनाई थी, सनक सनंदन सनातन और संत कुमार को। उसके बाद फिर देव ऋषि नारद, देव ऋषि नारद ने सुखदेव जी को सुनाई, एक वेद व्यास जी को सुनाई थी। वेद व्यास जी के फिर इसकी अठारह हजार श्लोक बनाए थे, तब जाके ये मतलब आगे मतलब राजा परीक्षित,
या, या, यानी कि ये वही है जो महर्षि वेद व्यास जी ने अपने हाथों से लिखी थी।
हाँ। ये लेखनी वेद व्यास जी की है, इसके रचयिता वो है।
तो बिल्कुल बिल्कुल आप देख सकते हैं, हम कहते हैं गीता के जो रचयिता है महर्षि वेद व्यास जी, और आप खुद देख सकते हैं उनके द्वारा ये लिखी हुई गीता आज आपको देखने को मिल रही है।
भागवत श्रीमद सुख सागर है इसको, सुख सागर
सुख सागर, भा, भागवत नहीं कहेंगे हम इनको।
मतलब गीता बात है ना, भागवत में इसको कहते थे भागवत है सुख सागर, यानी ये सागर की तरह है, इसमें हर चीज है, पढ़ोगे एक से एक नई चीज प्राप्त होगी।
हाँ जी, सुख सागर, सागर की तरह हर चीज। तो बिल्कुल देख सकते हैं किस तरीके से धरोहर पंडित जी ने इतने अच्छे से जो है संभाल के रखी हुई है। सुख सागर है पंडित जी का कहना है, अगर आप इसको पढ़ेंगे तो आपको अपने जीवन के सारे उद्देश्यों का पता लग जाएगा, हर एक चीज़ का आपको इसमें वर्णन मिलेगा, क्योंकि हमारे महर्षि वेद व्यास जी द्वारा ये रचित है। और साथ के साथ जो हम आपको कहेंगे कि इस वीडियो को, इस खबर को ज़्यादा ज़्यादा शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि आजकल के समय में हम देखते हैं मॉडर्न हमारा ज़माना होता जा रहा है और जो युवा पीढ़ी है वो अपने धर्म को भूलती जा रही है, अपने संस्कारों को भूलती जा रही है। वही पंडित जी आप देख सकते हैं हमारे साथ इतने लंबे समय से जो है इस सुख सागर को, जो सुख सागर है उसको अपने पास संभाल के रखी हुई है। तो पंडित जी क्या कुछ संदेश देना चाहेंगे जो हमारी नई जनरेशन आ रही है?
देखो मैं तो ये कहता हूँ बुजुर्गों का फर्ज बनता है कि अपने बच्चों को ये चीज पढ़ाओ, इससे अपनी संस्कृति के बारे में पता चलेगा, धर्म के बारे में सब ज्ञान प्राप्त होगा। पर यह हमारे को बुजुर्ग दे गया।
पंडित जी कोई पंडित जी कोई श्लोक आप इसमें से कुछ याद?
इसमें से इसका जो सर्वप्रथम श्लोक है ना भागवत का, वो है सच्चिदानंद रूपाय विश्वोत्पत्त्यादि हेतवी तापत्र विनाशाय श्री कृष्णाय वयम नमः।
हाँ जी, हाँ जी।
यानी भागवत की शुरुआत यहाँ से होती है। फिर वेद व्यास जी ने इसका पुत्र थे सुखदेव जी, वो वन में मतलब जंगल में चले गए। फिर उन्होंने उसकी रचना करी तो उसने उसका एक और श्लोक बनाया कि वरहा पीरम नटवर बपु करण योग कनिकारम विपद बासम कनक कपिशम वैजंती सुमाला रंधान वेणु अदर सुधा पूर्ण गोप वृंदा वृंदारमनम चपतरमनम प्रावी शर्त कीर्ति। यानी भगवान के स्वरूप का वर्णन किया था। वो उनको सुन के वापस आए और फिर ये भागवत पढ़ी और ये आगे आए दुनिया के लिए।
तो बिल्कुल आप देख सकते हैं।
तो हमारे को तो देखो बुजुर्ग दे गया है, हमने इसको संभाल के रखा है, इसलिए हाँ, क्योंकि मैंने भी कई भागवत ली है इसके बाद, क्योंकि जैसे ही खंडित हुई है, मतलब उसमें पेज कम है, ऐसे ही एक और पड़ी है मेरे पास, उसमें किसी में नौ सौ है, किसी में कुछ, इसमें भाई तेरह हजार तेरह सौ कुछ से ज़्यादा पेज है, चौदह, इसमें अठारह हजार श्लोक है, सब में एक ही चीज होगी, अंतर थोड़ा बहुत आ सकता है बस।
जी जी। धरोहर है बुजुर्गों की। तो जी जी जी। जी जी जी। हाँ जी। श्लोक कितने हैं पंडित जी इसमें श्लोक? और जो आ, दूसरी होती है सब में एक होता है। तो बिल्कुल आप देख सकते हैं अट्ठारह हजार श्लोक है और बुजुर्गों की धरोहर जरूर रखी है।
अठारह हजार श्लोक है, तीन सौ पैंतीस अध्याय है, अध्याय है और बारह स्कंद है,
तीन सौ पैंतीस अध्याय है, अध्याय है, बारह स्कंद है। तो बिल्कुल आप देख सकते हैं अट्ठारह हजार श्लोक है। और हम तो यही कहेंगे कि जो हमारे बुजुर्ग है, जो काफ़ी लंबे समय से हमारे साथ रह रहे हैं, जो बुजुर्ग है, उनको अपनी जो धरोहर है वो आगे जरूर सौंपनी चाहिए। और जो हमारे संस्कार है, जो हमारा सनातन धर्म है, पंडित जी सबसे पुराना धर्म ही सनातन माना जाता है।
पूरा पुराना।
तो बिल्कुल आप देख सकते हैं सबसे पुराना धर्म ही सनातन माना जाता है। और उसी बीच इस तरीके की धरोहर मिलना अपने आप में खुशी की बात जरूर होती है। तो इस तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिएगा और कमेंट में हरे कृष्णा जरूर लिखेगा। और आप क्या कुछ कहना चाहेंगे इस तरीके की धरोहर के बारे में, क्योंकि 70 से 80 साल पुरानी, जी हाँ 70 से 80 साल पुरानी ये धरोहर पंडित जी ने अपने पास संभाल के रखी हुई है। तो पंडित जी यदि कोई गीता को देखना चाहे या आपसे सुनना चाहे तो वो कहाँ कहाँ आ सकते हैं, कहाँ आ सकते हैं?
हाँ देखो देख सकता है, दर्शन करना है, देखो यहाँ हमारे घर में आ सकता है, दर्शन कर सकता है, कोई भी करना चाहे।
जगह बता दीजिए, एड्रेस बता दीजिए।
ये तो मीर सदा मल्ला है।
तो बिल्कुल आप देख सकते हैं, आप करनाल में बांसो गेट में सैनी मोहल्ला है, वहाँ आप आ सकते हैं। ये देख सकते हैं आप धरोहर को। और पंडित जी से यदि आपको और कुछ बात करनी है तो वो भी आप बात जरूर कर सकते हैं। इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेयर जरूर करे, करेगा। हम मिलेंगे आपको अगली खबर के साथ। धन्यवाद।